हमारी इस भाग दोड भरी जिंदिगी के अंदर सब कुछ ओंदोगो होता है यहां तक की हमारा खाना भी और अगर भाग दोड करते वे खाना खाये जाए तो यह सबसे ज़्यादा अनहेल्दी होता है लेकिन इसका भी एक उपाय है अगर मैं आपको यह कहूँ के ओंदोगो हेल्थी बन सकता है जिसे आप कहीं पर भी लेके जा सकते हैं किसी भी वक्त खा सकते हैं तो बस आज की जो मेरी डिश है वो एक बढ़िया सा फलाफल सैंडविच है जिसके अंदर मैंने सफोला मसाला ओट्स का एक ट्विस्ट दिया है विच बिकम्स अ मील विच इस ओन दे कौन कहता है कि टेस्टी कांट भी हेल्दी मैं बनाओंगा लाजवाब डिशिस आपके लिए जो हैं बहुत हेल्दी दी और इस डिश का नाम है सफोला क्लासिक मसाला ओट्स फलाफल राप अब इसके अंदर हम डालेंगे सफोला क्लासिक मसाला ओट्स और इसके अंदर हम डालेंगे एक पैकेट पानी विल गिव दिस आ नाइस स्टर और इसको हम पकने देते हैं इन दे मीन टाइम हम फलाफल बनाते हैं फलाफल एक मेडिटरेनेन डिश है जो चिक पीज यानि की छोलों से बनता है इसके अंदर मैं डाल रहा हूं थोड़ा सा चॉप्ड अनियन हलका सा नमक, red chilli powder, cumin powder यानि की जीरा powder हलका सा black pepper, थोड़ा सा baking powder अब इसके अंदर डालेंगे चौप्ठ धनिया, इसके अंदर हम डालेंगे चौप्पार्सले थोड़ा सा lemon juice, हलका सा whole wheat flour, रहा सा बारी कटा हुआ थोड़ा सा लसुन और इस सब को हम अब एक साथ मस लेंगे मेरे पास ये पोटेटो मैशर है इस इस टान ये सफुला मसाला ओट्स तयार है हम इसे मिक्स करेंगे छोलो के मिक्सचर के साथ ये हो गया एक हेल्दी ट्विस्ट इस फलाफल को इसको अब ठंडा होने के लिए रख देते हैं थोड़ी देर तब तक इसकी योगर्ट और क्यूकंबर डिप बनाते हैं जिसे हम ससाथ की भी बहुते हैं बहुत ही सिंपल डिप होती है इसके अंदर हमें चाहिए लोफाट योगर्ट पील और डाइस्ट क्यूकंबर थोड़ा सा दिल जिसे सुवा या सुए के पत्ते भी कहते हैं लिल सॉल्ट हल्का सा पैपर और थोड़ा सा चॉप्ट काले इसे अब हम चर्न करेंगे अब तक है अब तक है इसे पूर करेंगे अब हमारे हाथ हेल्दी बोल में मिक्सट थंडा हो चुका है अब इसके हम छोटे-चोटे बॉल्स बनाके से रोस्त करेंगे और राइट थोड़ा सा पानी हम में एक टोरी में डालेंगे हाथ थोड़े से मॉइस्ट करेंगे और इस मिक्स्चर के जो टेबल टैनिस की बॉल होती है उस साइज के छोटे-छोटे आकार में हम इसे शेप देंगे और राइट यह जाएगा आवन में 180 डिग्री सेंटीग्रेट पे करीबल 15-16 मिनट के लिए आईए देखते हैं कि सफोला फिट फूडी मीटर पर इस डिश का ओरिजिनल स्कोर क्या है सफोला फिट फूडी मीटर इस डवलप इन कंसल्टेशन विध इंडिन डायटिक एस्सेशेशन यह मीटर डिश की नुट्रिशन और हेल्थ को सिंप्लिफाइ करता है डिश के टोटल हेल्थ स्कोर के साथ साथ हमें बताता है कि हमारी डिश आम तोर पे बनने वाली डिश से कितनी जादा हेल्दी है सफोला फिट पूडी मीटर पर एक रेगुलर फलाफल रैप का स्कोर होता है 33 और आज हम इसे बहुत यह आसानी से बीट करेंगे यानि एक हेल्दी फलाफल रैप बनाएंगे सफोला मसाला ओट्स के साथ और फंदा मिनिट हो चुके हैं देखते हैं कि फलाफल तयार है कि नहीं और राइट इस आ रेड़ी अगर आप गौर से देखें तो यह काफी ड्राइ लग रहे हैं इसके इंदर हमने तेल का इस्तेमाल कराई निक जो रेगुलर फलाफल होते हैं वो डीप फ्राइड होते हैं लेकिन यह जो ड्राइ होने की समस्या है यह बहुत ही छोड़ी समस्या है क्योंकि जब हम डिप डालेंगे तो यह मॉइस हो जाएंगे all we need to do is take them, press them a little, stuff them in, जितने यह ले सके अराम से, stuff them in, beautiful हमारे पास हमारी यह डिप है, यह क्यूकंबर और योगर्ट की डिप, इसके ओपर डालेंगे और इसे हम सर्फ करेंगे और साथ में and it's ready, अब देखते हैं इस डिश का एक जटपत रीकाट, सफोला क्लासिक मसाला ओट्स, फलाफल राप बनाने के लिए, पहले सफोला क्लासिक मसाला ओट्स को पानी के साथ पका लें, इसके बाद एक बोल में ले, चिक्पीस, अनियन, सॉल्ट, रेड चिली पा इसके अंदर आद करे पके हुए सफोला क्लासिक मसाला ओट्स, mix well and the batter is ready, once it cools down, make small balls out of this and bake them at 180 degrees Celsius for 15 minutes, for the सजाथ की दिप, in a blender, add low-fat yogurt, cucumber, dill, salt, pepper and garlic, blend well and it's ready, now take whole wheat pita breads, stuff them with falafel and top it up with the सजाथ की दिप and your falafel wraps are ready to serve. सफोला फिट फूडी मीटर इस दिश को देता है पूरे 57 points, यानि यह आपकी regular डिश से काफी healthy है, और अगर आप चाहते हैं के ऐसी धेर सारी healthy recipes आप आपके mobile phone पर हो, तो बहुत ही simple है, simply download our app which is सफोला फिट फूडी and have access to hundreds of such recipes.